नमस्कार, मैं राकेश और आप मुझे सुन रहे हो TAX JUNCTION पर। तो दोस्तों, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने Maharashtra में बहुत बड़ी रेड डाली हुई है। इनकम टैक्स की ये रेड ऐसी है कि बताया जा रहा है कि ये Maharashtra के Minister Ajit Pawar जी है, उनके बहनों के घर पे डाली हुई ये रेड है। बहनों के सारे प्रॉपर्टी है वहां पे डाली हुई ये रेड है। ये रेड कोल्हापुर, पुणे जैसे शहरों में भी डाली गई है। Ajit Pawar जी है, उन्होंने इस बात की पुष्टि की कि उनके बहनों के यहाँ रेड गिरी हुई है। उन्होंने मीडिया में ये बात बताई थी। उन्होंने बोला कि ये खराब पॉलिटिक्स खेली जा रही है। लेकिन इनकम टैक्स की तरफ से भी जानकारी सामने आ रही है, क्योंकि ये रेड ऐसी है कि अगर आपको गवर्नमेंट ऑफिस में अगर जॉब चाहिए तो फिर पैसे दो, या फिर आपके ज़मीन के काम अगर फंसे हुए तो फिर आप पैसे दो, या फिर आप कॉन्ट्रैक्टर हो और आपके पेमेंट गवर्नमेंट के पास फंसे हुए हैं तो पैसे दो। ऐसी वाली कैश इकट्ठा की गई थी और ये कैश को कोड से वो जानते थे कि कौन से इंसान की कैश क्या है, कौन से इंसान की कैश क्या है, कितनी आई है, कितनी किसको देनी है, ये सब कोड्स में लिखी हुई थी चीज़ें। और भले ही यहाँ पे एनक्रिप्टेड जो डिस्कशन था, डिजिटल डिस्कशन होता है एनक्रिप्टेड, मतलब व्हाट्सएप पे हम जो चैट करते हैं वो एनक्रिप्टेड रहता है, किसी और को नहीं पता चलता है। लेकिन एनक्रिप्टेड होने के बावजूद भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सक्सेस मिला है कि इसको डिकोड करने के लिए। तो आइए जानते हैं कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने अपने तरफ से क्या एक्सप्लेनेशन दिया है ये रेड के चलते। तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ऐसा बोला है कि हमने रेड की शुरुआत करी थी 23 सितंबर 2021 को। बड़े-बड़े नाम है Maharashtra में, बड़े-बड़े बड़े बिजनेसमैन है, व्यापारी है या फिर मिडल मैन है जो कमीशन पे काम करते हैं, वो मिडल मैन है। और बहुत सारे लोग हैं जो Maharashtra में गवर्नमेंट ऑफिसेस में काम करते हैं, पब्लिक ऑफिसेस में काम करते हैं। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट 6 महीने से इसके पीछे दिमाग लगा रहा था। उन्होंने लगभग 25 रेसिडेंशियल प्रीमाइजेस और साथ ही साथ 15 ऑफिस प्रीमाइजेस उन्होंने अपने रेड में रखे थे। उसमें से 4 ऑफिस जो है वो उन्होंने सर्वे पे रखे हुए थे। कुछ ओबेरॉय होटल के कुछ रूम्स थे, वो 2 लोगों ने परमानेंटली रेंट पे लिए हुए थे, जहाँ पे वो अपने क्लाइंट्स को बुलाते थे और क्लाइंट्स को बुलाने के बाद वहाँ पे ये चर्चाएं करते थे और वो अलग-अलग कोड नेम वहाँ पे इस्तेमाल करते थे। और उन्होंने ऐसा देखा है कि इसमें बहुत सारे पुराने केस भी मिले हैं, मतलब कोड में सारी चीज़ें लिखते थे, कौन से आदमी है, उसके साथ क्या डील है, वो कोड में लिखते थे, किसी को पता ही नहीं चले कि ये क्या है, कैश लिखनी है वो भी कोड में लिखते थे। तो ये कोड है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने सक्सेसफुली डिकोड किया हुआ नजर आ रहा है। ऐसे कुछ डॉक्यूमेंट्स थे कि जो 10 साल पुराने भी थे, 10 साल से ही ये कामकाज चल रहा है। ओबेरॉय जैसे 5 स्टार होटल में आप बैठ के वहाँ पे परमानेंटली रूम आप रेंट पे ले रहे हो और वहाँ पे ये सारे ट्रांजैक्शंस कर रहे हो।
टोटल ट्रांजैक्शंस उनको मिले हैं एक हज़ार पचास करोड़ रुपए के, इतने उन्होंने ट्रांजैक्शंस किए हैं। पुराने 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 सब पकड़ के एक हज़ार पचास करोड़ रुपए के ट्रांजैक्शन किए हुए नजर आ रहा है। ये जो मिडल मैन है ये एंड टू एंड सर्विसेज देते थे, मतलब जैसे कारपोरेट्स हो या फिर कोई बिजनेसमैन हो, उनको अगर जमीन रिलेटेड उनके कोई काम फंसे है और गवर्नमेंट का क्लियरेंस चाहिए तो ये लोग वहां पे इनको सपोर्ट करते थे और उसमें ये लोग कमीशन कमाते थे। भले ये इंक्रिप्टेड मोड था, उसके उनके पास सैनिटाइजिंग डिवाइसेस थे, लेकिन इनकम टैक्स टीम जो है उन्होंने क्रिटिकल डिजिटल एविडेंस उनको मिल गए हैं और उन्होंने क्या किया कि जो भी सीक्रेटली चीज़ें छुपाई गई थी वो सारे के सारे जो evidences है, जो भी प्रूफ्स है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को मिल गए हैं। उन्होंने इनफैक्ट अंगदिया जो होते हैं, अंगड़िया जो होते हैं, अंगड़िया को भी उन्होंने पकड़ा है और अंगड़िया के पास उनको एक पंद्रह करोड़ की कैश लगभग उनको मिली है। आगे ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मिले हैं जहां पे कितनी कैश उनके पास आई थी और कितनी कैश उनके पास गई है, सारी चीज़ें, और कितनी कैश आनी है, कितनी कैश देनी है, सारे के सारे चीज़ों की जानकारी लिखी हुई थी। कोई रजिस्टर मेंटेन था और वो रजिस्टर के अगर टोटल करें तो 200 करोड़ रुपए की रकम आ रही थी। और यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट एरिया था जहाँ पे कैश कमाई जा रही थी, तो ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट के ऑफिसेस में अगर आपको काम करना है, इंपॉर्टेंट पोस्ट पे अगर नौकरी चाहिए सर्टन मिनिस्ट्री के अंडर, तो फिर उसके लिए आने वाली कैश थी, या फिर कॉन्ट्रैक्टर ने दी हुई कैश थी, अगर उनके पैसे अगर फंसे हुए हैं गवर्नमेंट में, बिल अगर उनके पेंडिंग है तो वो कैश देते और अपने बिल निकलवा देते, वैसी वाली कैश फंसी हुई थी। और बहुत सी कैश जो है वो अलग-अलग लोगों को उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट करी थी, जो ये कोड नेम में मेंशन हुआ था। उन्होंने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो अपना प्रेस रिलीज देते हैं उसमें आदमी का नाम नहीं लिखती है, क्योंकि ये सर्च ऑपरेशन कंटिन्यूसली जारी रहता है, इसको बाद में कोई केस भी खींच सकता है, तो बेटर रहता है कि अपना नाम नहीं लिखते, ये बाद में मीडिया में वैसे भी सामने आते हैं नाम। जैसे ajit pawar जी ने पुष्टि करी है कि उनके बहनों के घर पे, बहनों के ऑफिसेस में रेड गिरी हुई है। इसमें ऐसा सामने आया कि एक बिजनेसमैन मिडलमैन है, उन्होंने बहुत सारा unaccounted इनकम लिखा रखा हुआ था जो उनको ज़मीन से आया था। वो क्या करते थे कि किसानों से ज़मीनें खरीदते थे और ये जो ज़मीनें हैं ये बड़े-बड़े कंपनीज को या फिर गवर्नमेंट के बड़े-बड़े कंपनीज को ये ज़मीनें बेचते थे। और बहुत सारे सीनियर गवर्नमेंट ऑफिसर्स और उनके रिश्तेदार और बहुत सारे जाने पहचाने लोग देखे गए हैं कि ये स्कीम में उन्होंने इन्वेस्ट किया है। मतलब ये लोग किसानों से ज़मीनें लेना और ये सारी ज़मीनें जो है वो बेच देना बड़े-बड़े लोगों को, मतलब गवर्नमेंट के ऑफिसेस या फिर गवर्नमेंट में काम करने वाले लोगों के रिश्तेदार, उनके नाम पे अलग-अलग प्रोजेक्ट बनते हैं, रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट बनते हैं, उसमें ये स्कीम बनती है, उसमें ये सारे लोग पैसे इन्वेस्ट करते थे। मतलब कितना बड़ा ये रैकेट है ये सामने आ रहा है।
ऐसा इनकम टैक्स के टेक्स्ट से हमें लग रहा है। यहाँ पे रेड में अपने को ये समझ में आया कि जो भी evidences, जो भी उनको प्रूफ्स मिले हैं ऑफिस प्रीमाइजेस में, वहाँ पे उन्होंने डेट वाइज ट्रांजैक्शंस लिखे थे कैश डिपॉजिट्स के। वो लगभग 27 करोड़ की कैश के उन्होंने ट्रांजैक्शंस लिखे थे और कैश पेमेंट किए गए थे 40 करोड़ रुपए के। सिर्फ कैश में, जहाँ पे हम डिजिटल पेमेंट की बात करते हैं, जहाँ पे हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की बात करते हैं, यहाँ पे ये लोग कैश लेके घूम रहे थे। 27 करोड़ की कैश इनको मिली थी, 40 करोड़ के पेमेंट किए थे। बहुत सारे प्रूफ्स ऐसे मिले कि कैश पेमेंट 23 करोड़ दिए गए हैं अलग-अलग लोगों को, जिनके नाम कोड में लिखे गए हैं, प्रॉपर नाम भी नहीं लिखा है लेकिन कोड में लिखा गया है। तो बहुत सारे मिडल मैन जो है उनको पेमेंट मिलते थे अलग-अलग बड़े-बड़े बिजनेसमैन से और इंडस्ट्रियलिस्ट से कि उनकी जो ज़मीनें हैं, ये ज़मीनें गवर्नमेंट के कोई स्कीम में लेने के लिए वो पैसे देते थे। साथ ही साथ गवर्नमेंट के कोई माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट हो या फिर कोई Tenders हो, ये Tenders क्रिएट करने के लिए, क्लियर करने के लिए ये पैसे देते थे। और जो भी व्हाट्सएप चैट जो मिला है उसमें भी बहुत सारे कैश ट्रांजैक्शंस की जानकारी सामने आई है। वहाँ पे कैश रिसीट की बात हो रही है कि 16 करोड़ की कैश मिली है और 12 करोड़ की कैश पे करी गई है। मतलब व्हाट्सएप का चैट भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने डिकोड किया है। और बहुत सारे लोग जो है जिनको सर्च किया गया है, जो ओन रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन बिजनेसेस में है, उनके सारे रिसीट्स पेमेंट्स की जानकारी मिली है। बहुत सारा डिजिटल डेटा जो है उन्होंने रिकवर किया है। बहुत सारे mobile phones, pen drive, hard drive, iCloud, emails, सारी की सारी चीज़ों को उन्होंने एग्जामिन किया है, एनालाइज किया है। तो अब तक इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ऐसा बोला है कि हमें अभी तक लगभग 4.6 करोड़ की कैश मिली है, हमें ज्वेलरी मिली है 3.42 करोड़ की उनको ज्वेलरी मिली है। चार ऐसे लॉकर उनको मिले हैं जो उन्होंने फिलहाल उनको सील करके रखा हुआ है। तो ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से जानकारी आ रही है। मीडिया में भी खबरें हैं, मीडिया में बात हो रही है, उनकी शुगर इंडस्ट्री की बात हो रही है, ajit pawar के बहनों की शुगर इंडस्ट्री की बात हो रही है। तो इतना बड़ा ये रैकेट है कि आपको गवर्नमेंट में जॉब चाहिए, आपके पैसे फंसे, आपको टेंडर क्लियर करना है, आपको गवर्नमेंट के इसमें ज़मीन के अगर आपके कामकाज रुके हैं, हर एक चीज़ के लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं, उसके लिए आपको जाना पड़ता है ओबेरॉय होटल। ओबेरॉय होटल में आपका नाम कोड से लिखा जाएगा, वहाँ पे आप अपनी कैश सबमिट करोगे और आपका काम हो जाता है। और ये लोग इतना ही नहीं, किसानों से सस्ते में ज़मीन खरीदना और ये ज़मीनें जो है ये बड़े-बड़े प्लेयर्स को, मार्केट प्लेयर्स को दे देना और वो लोग फिर इसमें इन्वेस्ट कर सकते थे, गवर्नमेंट ऑफिसर्स और उनके रिश्तेदार। ये बड़ी-बड़ी बातें सामने आ रही है। ब्यूरोक्रेट्स गवर्नमेंट के इतना सारा रैकेट ये सामने आ रहा है। ये केस आगे चलता रहेगा, इसमें बहुत अभी समय लगने वाला है, लेकिन फिलहाल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ये जानकारी दी है प्रेस रिलीज के जरिए।
तो आपकी इस बारे में क्या राय है हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आप को सैनिटाइज ज़रूर करिएगा। Take care, have a nice day.